Hello friends, welcome to my YouTube channel DNKB Popular. तो फ्रेंड्स, ये वीडियो विशेष रूप से ctet से संबंधित है, जिसमें हम लोग ctet english language pedagogy के बारे में जानेंगे। ये english language pedagogy का पहला वीडियो है जिसमें हम लोग फंडामेंटल चीज़ों को जानेंगे। तो फ्रेंड्स, ये english language pedagogy का पार्ट वन वीडियो है। इसके बाद जो है हम लोग पार्ट टू, पार्ट थ्री, पार्ट फोर इस तरीके से हम लोग जो है पढ़ेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो बड़ा ना हो इसलिए इसे पार्ट में जो है डिवाइड कर दिया गया है। तो फ्रेंड्स, तीन चार वीडियो में जो है english language pedagogy से संबंधित टॉपिक को जो है Cover करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग लैंग्वेज के बारे में जान लेते हैं। तो लैंग्वेज क्या है? It is the expression of meaningful words. Meaningful शब्दों की अभिव्यक्ति को भाषा कहते हैं। We use language to express our thoughts. हम लोग अपने भाषा को यूज कर अपने विचारों को प्रकट करते हैं। एंड और it is a systematic arrangement. और भाषा जो है यह एक सिस्टमेटिक अरेंजमेंट है। कहने का मतलब यह है कि भाषा के माध्यम से हम लोग अपने भावों को प्रकट करते हैं, अपने विचारों को प्रकट करते हैं। साथ ही साथ जो है ये एक सिस्टमेटिक अरेंजमेंट है। सिस्टमेटिक अरेंजमेंट कहने का मतलब ये है कि इसमें जो है हम लोग एक सिस्टम के तहत जो है रूल्स, रेगुलेशन, ग्रामर वगैरह सारे चीज़ों का फॉलो करते हुए हम लोग चलते हैं। अब अगला पॉइंट है अकॉर्डिंग टू एलन। एलन के अनुसार language is a means of communicating thoughts. Allen के अनुसार भाषा जो है अपने विचारों को प्रकट करने का एक माध्यम है। अब हम लोग नेक्स्ट पॉइंट को देखते हैं। English has five vowels on the basic of writing. Basic writing के अनुसार इंग्लिश में पांच वोवेल होते हैं, जैसे कि ए, ई, आई, ओ, यू। अब हम लोग नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, based on sound english language. ध्वनि के आधार पर english language में 20 वोवेल 24 कॉन्सोनेंट होते हैं और ये कुल मिलाकर 44 होता है। अब हम लोग लैंग्वेज फैमिलीज के बारे में जानेंगे, भाषा के घराने इसके बारे में जानेंगे। About 1600 language are spoken in India. Bharat में लगभग जो है 1600 जो है भाषाएं बोली जाती है। There are 22 major language in India written in 13 different scripts with over 720 dialects. तो इनमें से जो है 22 जो है मुख्य भाषाएं हैं, जो कि 13 अलग-अलग प्रकार के स्क्रिप्ट में, लिपि में जो है इसको लिखे जाते हैं, जिसके अंतर्गत 720 जो है क्षेत्रीय भाषा हैं। तो कहने का मतलब ये है कि हमारे इंडिया में जो है 1600 भाषाएं जो है बोली जाती है, जिसमें कि मुख्य भाषाएं हैं और ये जो भाषाएं हैं ये तेरह अलग-अलग लिपियों में जो है लिखी जाती है, जिसमें जो है 720 जो है क्षेत्रीय भाषाएं हैं।
बाईस। बाईस।
English comes in Indo European family. तो इंग्लिश जो है ये इंडो यूरोपियन फैमिली से आया है। तो इस प्रकार हम लोग ये सारा चीज़ पढ़ लिए कि भारत में जो है लगभग 1600 के आसपास जो है भाषाएं हैं, जिसमें कि 22 भाषाएं जो है मेजर है। ये 22 भाषाएं जो है तेरह लिपियों में जो है लिखी जाती है और जिसके अंतर्गत 720 जो है डायलेक्ट्स हैं, क्षेत्रीय भाषाएं हैं। तो अगला पॉइंट है फैमिली लैंग्वेज। तो फैमिली लैंग्वेज के अनुसार भारत में जो है दो प्रकार की फैमिली लैंग्वेज पाई जाती है। एक है इंडो यूरोपियन, जिसके अंतर्गत हिंदी, इंग्लिश, गुजराती ये सारी भाषाएं आती है। और उसके बाद दूसरा है द्राविडियन फैमिली, जिसके अंतर्गत तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा ये सारी भाषाएं आती है। नेक्स्ट पॉइंट है according to the observation English is a second language. अवलोकन के अनुसार इंग्लिश जो है ये दूसरी भाषा है। अगला पॉइंट है in a multilingual country India English is a global language. जैसे कि भारत जो है एक बहुभाषी देश है, जिसमें कि इंग्लिश जो है यह एक ग्लोबल लैंग्वेज है। नेक्स्ट पॉइंट है एज पर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, भारतीय संविधान के अनुसार पहला है एसोसिएट ऑफिशियल लैंग्वेज, जिसको कि हम लोग शॉर्ट में जो है ए ओ एल कहते हैं। हमारे भारतीय संविधान में इसको जो है आर्टिकल 343 भाग दो में जो है रखा गया है। उसके बाद दूसरा है ऑफिशियल लैंग्वेज। ऑफिशियल लैंग्वेज में जो है हिंदी और इंग्लिश ये दोनों भाषा को जो है रखा गया है। और ये जो है भारत के संविधान की धारा 343 भाग ए में जो है इसके बारे में वर्णन किया गया है। अगला है a official language act. Official language act जो है ये उन्नीस ईस्वी में लाया गया था।